एक पर गेट को चिक्क्रवाईज ये बहुत बड़ा बुक है और ये जो आप देखे रहो ना पूरा का पूरा धान का शीड़े असाम को जो कल्चर है ना पूरा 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 आर्ट में दिखाएगा एक साथ सच में दस हजार से जादा लोग खाना का सकते खाना सब और गाइस वो अधिवेशन हो रहा है तीन सु एकर रमीन में साड़े तीन करोड के बजट के साथ तो गाइस एक बर सोच की देखो कि ये अधिवेशन कितने बड़े लेविल में हो रहा होगा तो गाइस अभी निकलते हैं गर्चे और सीधा महा अधिवेशन में जाके आप को लगते हैं पूरा एक किलमेटर लंबा जैम होगा देख से हो बहुत ही लंबा जैम है गाइस वह इतना लंबा जैम है जानल आगे गवार आगे जो सीड इन लेगा है तो इतना जादा भीडे गाड़ी आ लोग सिप सफीत सफी दिखर चारोर देख सकते हो और इस crowd के बीच में भाई vlogging करते हुए जा रहा हूँ देखो एक बार भीड को चिक करो गाईस इस वीड को एक बार चिक करो फील करो क्या कभी ऐसा भीड आपने देखा था अगर हाँ तो भाई comment करना तो गाईस शुरुआत करते हैं इस main gate से और मेरे right में देखो गाईस सारे media के गाड़ियां है इस पर गेट को चिक करो गाईस कोई भी गाईस समा रहो हो कोई भी अधिवेशन ओएसा गेट कभी देखा था तो बिल्कुल comment करना अगर ना तो भी comment करना ये gate आखे लग कैसा रहा है नीचे बहुत जाता कीचर है गाईस कीचर से बच्टे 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 तो यहां तक बहुच गया है अगर देखो मेरे पीछे जहां main सवा हो रहा है जहां speeches होता है जहां guys भावना होता है SMEAS में भावना means guys जो भगवान के जो भी जो कर्म होता है उसको एक मतब एक्ट करके दिखाया जाता है SMEAS में यहां सारे लोग जितने भी देखरो हो ना स्रद्धालू उनके जो ट्रेडिशनल ड्रेसेज है guys जिसे धोती कुर्ता और अगेन मैं बता दूँ लेडीज अपने रिया एन मैखेले में हैं जो की SMEAS में इस ट्रेडिशन को दर्शाता है यहां से आप एंट्री करते हो जय गुरू शंकर बोलके लिखा गया और यह जो आप देखरो ना guys yellow yellow से जो golden golden से जो भी आप देखरो और sheet पूरा का पूरा धान का sheet है guys एक से तो पूरा धान का sheet आप देख सकते हो पूरा का पूरा धान से decorate किया गया फर्स टाइम guys यह पहली बार मैं देख रहा हूँ इतने awesome तरीके से सजाया गया और crowd के साथ साथ जो decoration है वो भाई insane है यार ऐसा मैंने आज से पहले कभी नहीं देखा था यहां इतना जादा भीड़े ना फोटोस के और इससे सजाया गया ना शायदी आपने कभी किसी अधिवेशन हो या फिर कभी आपने किसी भी यहा जो भी मतलब यूद फेस्टिबल कोई भी फेस्टिबल फंक्सन उसमें देखा होगा उपर में जो द्वज देख रहे ना व सब्सके डिखा बाए कॉरा पूरा पूरा आज में दिखा ये तो आपको पूरा असाम राट है वह आपको पता चल जाए velocis जास पांग जो इसाफ से का्यल दिया है एक, दो, तीन, जार, बाद, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, बन्रा, सोला, सत्रा, अठार, उन्निस, बीस, बाई, क्या बताओ यार, गिनके खतम नहीं हो रहा है, बीस, तीस कारे ले ओ, ओफिसे तीस ओफिसे, तब ही हम जा रहे हैं, यहाँ, जो कि बैंबोस है, या फिर जो भी मतलब कच्चे जो घर होता है, उसके छट बनते हैं, तो गाईज, मैं मंच को क्लोजली जाकर के कुछ दिर बाद जाकर दिखाऊंगे, कि उसको कितने प्यारी तरीके से सजाए, और उसमें कैसा कैसा डेकोरेशन किया गया, तो गाईज, इस स स्टेज में, और स्टेज को जाकर दिखाऊंगे, उसको कैसे डिकोर किया गया, यह देखो भाई, साउंड सिस्टम, ऐसे साउंड सिस्टम उस सरफ भी है, इक बाद देख सकते हो, साउंड सिस्टम को गौर फर्मा, गाईज, देख सकते हैं, आँ साम बुलेश के फोर्सेस ह एक एक करके सिवेर दिखाते जाएंगे, अब एक एक करके, जितने भी सरावन में, जो भी सिवेर है, जितने भी मतलब मंच वगेरा है, सारे कुछ एक एक करके दिखाएंगे, तो आगे चलते हैं, आगे और भी मतलब दिखाने लाइक के चीज़ें आपको दिखाएंगे, तो गाईज यह देख सकतो यह है प्रतिनिते सवाग रहा है जो कि अभी खाली है लड़कियाँ सेलफी क्रिक करें हैं मतलब आणडी भी है पास में इसको अभी यहाँ पर रहने देते हैं अब देखो गाईज अगर मैं एक एक करके इन सिविर के पास जा करके आपको दिखाने जाएंगे वोजानले की तरफ एक बर आपको दिखा दू मैं ने बताया था दस जजार से ज़्यादा लोग बेटके खाना खा सकते हैं तो उसको मैं प्रूफ करना चाता हूँ देखते ही ये लाइन इतना लंबा हो गया देख से करो ना भाई बीचे कितने सारे लोग है चार से पान से लोग भाई एक साथ लाइन में खड़े हो चुके तो ऐसे एक बाई देखो भोजान अलाए का सीन भाई सांव इसते और पूरा फूरा पूरा पूरा फूर Quinn लोग भरे बढ़े हो बाई साथ 10,000 से ज़्यादा भाई ये मतलब झूट नी ठागा एक साथ सच में 10,000 से जादा लोग खाना का सकते हैं जिर्फ यापर दिखा लेक लिए आए था एक पर देखो बाइशा भी ख्राउड देखो भीड़ देखो भीड़ देखो दाल को कैसे लिया जा रहा है ठेले में अब जाएंगे आगे हमारे चाचा को पगड़ेंगे उसके बाद आगे के जो सीन है आपको एक एक करके दिखेंगे तो गाईज अभी मैं शिविर के बहुत ही close में आ चुका हूँ और यहां दिखा दूँगे गाईज एक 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 डिस्टिक का ना एक एक सिविर है देखो रंगिया जिला बोलके लिखा गया है फिर रंगिया जिला दरोंग जिला दरोंग जिला फिर क्या है वो उदाल गुरी सिविर के बीचों बीच जा रहा है सिविर कुछ इस तरीकी से लोग बेठते देखो मतलब अपने सारे कपड़े अपड़े लेकर आया है और आराम से यहां चटाई वोटा है पिछा करके आराम से सोते हैं इस रास्ते पर बहुत सारे लोग हैं जो आगे की तरफ जा रहा है मार्केट की तरफ जा रहा है और आगे पहाड है बीटिफुल से पहाड हरोना चल प्रदेश के देख से तो सीन पूरा का पूरा मार्केट यहां पर बेठा हुआ है यह जो काले काले जो देख रहो ना गई सारे के सारे बात्रूम्स है पता ना अब गिनके खतम नहीं किया जा सकता है करीब होगे सायद 50-60-100 से उपर के बात्रूम्स और यहां पर हैंट पॉम्स भी बहुत जाद है करीब 1500 हैं जो यहां दिखाए देरे आने वाले लोगों को नहाना ओहना धोना बात्रूम करना कपड़े अपड़े धोना सारा कुछ के लिए व्यवस्ता जो नहीं बहुत ही बड़े एरिया में बैठाव एक मार्केट है अब इस मार्केट को एक एक करके अगर मैं एक्स्प्लोर करतो गाईस वीडियो करीब एक गंडेगा बन जाएगा एक बार भीड देखो यह जो रास्ता देखरो ना यह देखो देखो भाई भीड देखो एक बार तो यह जो भीडे ना यहाँ भी है उस तरब भी है मारकेट में भी है मतलब भाई अभी तो करीब करीब मेरेको लग रहाएगी गई 5 लाक से कम लोग नहीं है अपर गाईस ब्रीच के उस पार भी और ब्रीच के इस पार भी लोग भरे बढ़े हैं लगता गाईस कुछ तो गाइस इस वीडियो को यह पर इंड कर रहा हूं और बता ना इस वीडियो में सबसे बेस पार्ट कोन सा था तो मिलेंगे एकली वीडियो में तब तक के लिए खुश रहो अपने चार और साफ सफाई रहो और अपना ख्याल ज़रूर रखना पर झाष्ट अजयो शजयो